अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। सबसे पहले आप सबको दिल से ईद मुबारक। आज फिर आप लोगों के लिए ईद स्पेशल में एक न्यू Recipe लेकर आई हूँ। ये dessert बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होता है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स से। तो बगैर टाइम वेस्ट किए इसे बनाने की तरफ चलते हैं। तो यहाँ सबसे पहले मैंने लो फ्लेम पर पैन रख दिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून के बराबर घी। तो यहाँ मैं घी में फ्राई करूँगी, अगर आप लोग चाहें तो इसे बटर में भी फ्राई कर सकते हैं। इन दोनों का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। ड्राई फ्रूट्स में टू टेबल स्पून के बराबर किशमिश, टू टेबल स्पून बादाम, टू टेबल स्पून पिस्ता। इन तीनों चीज़ों को मैंने कट कर लिया है बीच में से। आप जिस शेप में देना चाहें दे सकते हैं। तो मैं इसे लो फ्लेम पर फ्राई कर लूँगी। ड्राई फ्रूट्स हमारे फ्राई हो गए हैं, इसे हम स्पैचुला से निकाल लेंगे। और फिर इसी पैन में हम टू टेबल स्पून के बराबर दोबारा घी ऐड करेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे seviyan. तो ये इजीली आपको मार्केट से मिल जाती हैं मोटी वाली seviyan. यहाँ मैंने मोटी वाली सेवियों का इस्तेमाल किया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे। ये रोस्टेड होती हैं वैसे तो, बस हल्का ही इसे फ्राई करेंगे, ज़्यादा फ्राई नहीं करना हमें इसे। सेवियों को फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे दूध। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध लिया है और ये टेट्रा पैक का दूध है, तो ये थोड़ा सा क्रीमी होता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। ये थोड़ी सी क्रीमी seviyan बनेंगी, तो मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी और इसे आठ से नौ मिनट तक लो फ्लेम पर पकने के लिए रख दूँगी, जब तक कि seviyan सॉफ्ट हो जाएंगी, क्योंकि seviyan थोड़ी सी देर में बनती हैं। आठ से नौ मिनट हो गए हैं इसे पकते हुए, seviyan भी सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। फिर इसमें हम ऐड करेंगे हाफ़ कप के बराबर चीनी, ये बिल्कुल परफेक्ट है एक किलो दूध के हिसाब से। हाफ़ टी स्पून के बराबर इलायची पाउडर और फिर हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। फिर हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक स्पैचुला चलाएंगे। फिर हमने इसमें ऐड करना है हाफ़ टी स्पून के बराबर कॉर्नफ्लोर। यहाँ मैंने वन टेबल स्पून पानी में हाफ़ टी स्पून के बराबर कॉर्नफ्लोर मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लिया है और फिर इसमें ऐड कर देना है। कॉर्नफ्लोर से बहुत ही ज़्यादा क्रीमी बनकर तैयार होगी, जो मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगी। ये seviyan बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होती हैं और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती हैं। तो आप लोगों ने इस ईद पर लाजमी बनाना है। और इसमें अब हम ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून के बराबर केवड़ा वाटर। तो केवड़ा वाटर हम इसमें ऐड करेंगे, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आता है और खुशबू भी आ जाती है। तो मीठे में आप लोग लाजमी ऐड किया करें। और इसे दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे और फिर इसे ठंडा करके सर्व करके दिखाती हूँ मैं आप लोगों को।
तो dessert हमारा बनकर तैयार हो गया। ये dessert आप किसी दावत के मेन्यू में भी ऐड कर सकते हैं। ये बहुत ही जल्दी बनने वाली Recipe है और बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होती है। और आप लोग देख सकते हैं इसका कितना क्रीमी टेक्सचर है। अगर आप लोगों को ये Recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लें। मैं मिलती हूँ एक न्यू Recipe के साथ, जब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।